Hi friends, welcome to Lawmate. I am Muskan Mandhyan, your legal guide. So guys, आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे different theories of rights. Law mate your legal guide मेरा Telegram Channel है जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया, प्लीज उसे ज्वाइन कर लीजिए क्योंकि हर वीडियो के नोट्स मैं वहीं पर आपको अवेलेबल कराती हूँ। So I request you guys कि आप लोग प्लीज मुझे ध्यान से सुनते रहिए एंड लेट्स स्टार्ट। हमारी फर्स्ट थ्योरी है theory of natural rights. Natural rights वो राइट्स होते हैं जो इंसान को तब से अवेलेबल है जब से you know वो थोड़ा डेवलप भी नहीं हुआ था पूरी तरीके से। प्रिमिटिव एज से ही नेचुरल राइट्स उसे मिले हुए हैं। राइट्स पर मैंने एक फुल वीडियो बनाया, प्लीज उसे जाकर देख लीजिएगा, आपको सारे राइट्स की डेफिनेशन, मीनिंग अच्छे से क्लियर हो जाएगा, राइट। इसलिए मैं ज्यादा यहाँ पे नेचुरल राइट्स का मीनिंग डिस्कस नहीं करूंगी। यहाँ पे सिर्फ इतना ही मैं कहूंगी कि ये राइट्स एक्चुअली गॉड ने हमें दिए हैं, राइट, और ये तब से अवेलेबल है जब से हमारी कॉन्शियसनेस इतनी डेवलप भी नहीं हुई थी, राइट। ये थ्योरी ये बात कहती है कि ये राइट्स लोग तब से एक्सरसाइज कर रहे हैं जब सोसाइटी और स्टेट आए ही नहीं थे, राइट। सोसाइटी और स्टेट फॉर्म भी नहीं हुए थे तब से, उसके भी पहले से ये राइट्स हमारे पास अवेलेबल है। एंशिएंट ग्रीक और रोमन थॉट्स में भी ये थ्योरी कहीं ना कहीं आपको देखने को मिलेगी। अकॉर्डिंग टू सिसरो, सिसरो ने कहा जो नेचुरल लॉ का प्रिंसिपल है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट प्लेस अक्वायर करता है in the development of a personality of an individual, ठीक है। जो नेचुरल लॉ होता है बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है ये डिटरमिन करने में कि इंडिविजुअल की पर्सनालिटी कैसे डेवलप होगी, राइट। इंडिविजुअल की पर्सनालिटी को डेवलप करने में नेचुरल लॉ का बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट लॉ, इंपॉर्टेंट रोल होता है। अमेरिकन और फ्रेंच रिवॉल्यूशंस पर भी काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट इन्फ्लुएंस रहा है इस थ्योरी का। American proclamation of human rights ने क्या डिक्लेयर किया है? All men are by nature equally free, ठीक है। जितने भी इंसान हैं, जितने भी ह्यूमंस हैं, नेचर द्वारा ही उन्हें फ्रीडम मिली हुई है, राइट। हमें नेचर द्वारा ही फ्रीडम मिली हुई है एंड इक्वली वो भी फ्रीडम मिली है। ऐसे नहीं कि आपको ज्यादा फ्रीडम है मुझे कम है, नहीं, इक्वली सबको नेचर ने फ्रीडम दी हुई है। And independent and have certain inherent rights, ठीक है। हमें फ्रीडम भी मिली हुई है, इंडिपेंडेंस मिली हुई है एक तरीके से इक्वली, राइट, और कुछ इनहेरेंट राइट्स मिले हुए हैं, नेचर ने हमें कुछ राइट्स भी दिए हैं। ये लिखा हुआ है American proclamation of human rights में। इन राइट्स को इंप्लीमेंट करने के लिए इंडिविजुअल्स ने खुद गवर्नमेंट्स भी फॉर्म की हुई है। फ्रेंच डिक्लेरेशन भी यही कहता है कि नेचुरल राइट्स जो होते हैं वो इनएलिनेबल रहते हैं, ठीक है, उन्हें ट्रांसफर नहीं किया जा सकता, उन्हें छीना नहीं जा सकता, राइट। Criticisms क्या है इस थ्योरी के वो देखते हैं, लेकिन उसके पहले प्लीज वीडियो को जल्दी से जाकर शेयर कर दीजिए, बहुत मेहनत लगती है ऐसे वीडियोस बनाने के लिए, तो प्लीज शेयर करिएगा। नए हैं तो बेल आइकन को जरूर से प्रेस कर दीजिएगा।
क्रिटिक्स ऐसा कह रहे हैं कि जो नेचुरल राइट्स की थ्योरी बहुत ज्यादा वेग है, ठीक है, काफी कंफ्यूजिंग है, क्लियर नहीं है, ठीक है, वहां पे जो नेचर का मीनिंग है ना वो सही से डिस्क्राइब या डिफाइन नहीं किया गया है। सेकेंड क्रिटिसिज्म ये है कि ये थ्योरी कहती है राइट्स आर एब्सोल्यूट, ठीक है, राइट्स पूरी तरीके से एब्सोल्यूट है, जिसका मतलब है कि सोसाइटी को हार्म करने के लिए भी राइट्स का यूज किया जा सकता है, ठीक है, राइट्स पर रेस्ट्रिक्शंस लगना बहुत ज्यादा जरूरी है, ठीक है, लेकिन ये थ्योरी किसी भी तरीके की रेस्ट्रिक्शन की बात नहीं करती है राइट्स के ऊपर, इसीलिए ये राइट्स हार्म कर सकते हैं सोसाइटी को। इस थ्योरी ने ये क्लियरली नहीं बताया कि कौन से राइट्स आखिर नेचुरल राइट्स की कैटेगरी में आएंगे, राइट्स किस किस तरीके के राइट्स को हम कह सकते हैं कि हाँ ये राइट नेचुरल राइट है, ये सही से इस थ्योरी ने नहीं बताया है। इसका एग्जाम्पल है कि प्राइवेट प्रॉपर्टी को भी कुछ लोग, कुछ राइटर्स नेचुरल राइट मानते हैं, वहीं दूसरे राइटर्स ये मानते हैं कि इकोनॉमिक इक्वालिटी एक नेचुरल राइट है, है ना। तो ये काफी ज्यादा कंफ्यूजिंग हो जाता है। इस थ्योरी में ये समझना बहुत ज्यादा मुश्किल है कि नेचुरल राइट्स का सोर्स क्या है, क्या उसका सोर्स कोई इंडिविजुअल, किसी इंडिविजुअल ने हमें दिए हैं, ठीक है, या गॉड ने दिए हैं, या सोसाइटी की जनरल कॉन्शियसनेस की हाँ भाई सोसाइटी को लगा कि हाँ हमारे कुछ नेचुरल राइट्स भी होने चाहिए, ठीक है, ऐसा सोसाइटी को फील होने लगा तो कुछ नेचुरल राइट्स आए, ठीक है, तो क्या जनरल कॉन्शियसनेस सोसाइटी की सोर्स है नेचुरल राइट्स का, ये भी नहीं पता चला। ये थ्योरी कहती है कि नेचुरल राइट्स तब से एंजॉय कर रहा है इंसान जब से सोसाइटी और स्टेट भी नहीं आए थे, उससे पहले से भी इंसान के पास ये नेचुरल राइट्स अवेलेबल हैं और वो इन्हें एंजॉय कर रहा है। बट इन रियलिटी, अगर आप रियलिटी को देखो तो जो राइट्स होते हैं वो आप सोसाइटी और स्टेट में रहकर ही एंजॉय कर पाते हो, राइट, एक सिविल सोसाइटी में रहकर ही आप राइट्स को एंजॉय कर सकते हो। तो हम कह सकते हैं यार ये थ्योरी एक दिन आधा सच है, एक तरीके से पूरा सच नहीं है, तो आधा सच है और इसीलिए आधी एक्सेप्टेबल थ्योरी है ये, राइट, पूरी एक्सेप्टेबल थ्योरी ये नहीं मानी जाएगी। नेक्स्ट है theory of legal rights. ये थ्योरी मानती है कि राइट्स का प्रोटेक्टर और सोर्स स्टेट है, राइट, स्टेट ने ही हमें राइट्स दिए और वही हमारे राइट्स को प्रोटेक्ट करता है। स्टेट्स ही राइट्स बनाता है, ठीक है, उन्हें एग्जीक्यूट करता है या इंप्लीमेंट करता है और उनके स्कोप पर रेस्ट्रिक्शंस भी लगाता है कि ये राइट्स कहाँ कहाँ आप यूज कर सकते हो, कितना यूज कर सकते हो, इस पर रेस्ट्रिक्शन भी स्टेट ही लगाता है। ये थ्योरी ये भी कहती है कि rights are not natural to man, ठीक है, मतलब कि नेचर ने इंसान को राइट्स नहीं दिए, ठीक है, बल्कि स्टेट ने इंसान को राइट्स दिए हैं और स्टेट के अगेंस्ट जाकर इंसान के पास राइट्स अवेलेबल नहीं है, राइट। स्टेट के अगेंस्ट आप जा रहे हो तो आपके पास राइट्स अवेलेबल नहीं होंगे, स्टेट के अंदर रहकर आपके पास राइट्स अवेलेबल होंगे, स्टेट के बाहर कोई भी राइट अवेलेबल नहीं होता है।
स्टेट के पास पावर है कि वो इन राइट्स को चेंज कर सकता है, अमेंड कर सकता है, राइट। उसके पास ये भी पावर अवेलेबल है। Criticisms क्या क्या है जल्दी से देख लेते हैं एक बार। क्रिटिक्स कहते हैं कि स्टेट के अलावा भी और भी ज्यादा सोर्स है राइट्स के, राइट। ये थ्योरी सिर्फ कहती है कि स्टेट ही एक सोर्स है राइट्स का, लेकिन क्रिटिक्स का मानना है कि स्टेट के अलावा और भी सोर्सेज हैं जहां से हमें राइट्स मिलते हैं। ये थ्योरी ये नहीं बताती कि स्टेट के जो लॉज हैं क्या वो सही से राइट्स को रिकॉग्नाइज करते हैं। मतलब ऐसा भी तो हो सकता है ना, जो स्टेट के लॉज हैं वो कुछ कुछ चीजों को राइट्स के रूप में रिकॉग्नाइज करते हैं, उन्हें रिकॉग्निशन देते हैं कि हाँ ये तुम्हारा राइट है, और बाकी चीजों को ओमिट कर देते हैं। ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, ठीक है, ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट चीज है समझना ये वाला पॉइंट, पॉइंट नंबर टू, ठीक है। जो स्टेट के लॉज होते हैं वही तो आखिर बताते हैं ना कि ये चीज आपका राइट है, ये चीज आपका राइट नहीं है, ठीक है ना। Right to live with dignity एक राइट है, ठीक है, right to live with dignity. वहीं पे क्या पता जो दूसरा एक राइट हो उसे राइट माना ही ना गया हो, जबकि उसे माना जाना चाहिए था, राइट की कैटेगरी में उसे डालना था। कोई ऐसा राइट जिसे राइट की कैटेगरी में डालना चाहिए था बट नहीं डाला गया, ऐसा भी तो हो सकता है ना। तो वही चीज ये थ्योरी हमें ये चीज नहीं बताती है कि क्या स्टेट के लॉज किन चीजों को राइट्स के रूप में रिकॉग्नाइज करेंगे और किन चीजों को राइट्स के रूप में रिकॉग्नाइज नहीं करेंगे, और क्या वो चीज सही है उसे रिकॉग्नाइज नहीं करना राइट के फॉर्म में, क्या वो चीज सही है, राइट। ये चीज भी हमें थ्योरी बताती है। भाई ऐसा भी तो हो सकता है ना स्टेट ने जिस चीज को राइट बताया हो वो राइट बनने लायक ही ना हो, ऐसा भी तो हो सकता है। और क्या पता स्टेट ने बहुत जरूरी चीज को ओमिट कर दिया हो, हटा दिया हो, because वो शायद हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट राइट हो सकता था, ऐसा भी हो सकता है, राइट। और मैं बता दूं ये चीजें कहीं ना कहीं रियलिटी में एग्जिस्ट करती हैं। अगर आप ध्यान से पढ़ोगे, ध्यान से देखोगे तो आपको समझ में आएगा यार इस चीज को तो हमारा राइट होना चाहिए था, ये तो मेरा राइट है। बट जहां फिर देखोगे कॉन्स्टिट्यूशन पलटोगे तो आपको पता चलेगा नहीं, ये आपका राइट नहीं होता है, राइट, ये चीज आपका राइट नहीं है। इसलिए ये चीज समझना बहुत ज्यादा जरूरी है। इस थ्योरी ने एक तरीके से स्टेट को एब्सोल्यूट बना दिया है, राइट। स्टेट को एक एब्सोल्यूट अथॉरिटी के रूप में दिखाया है, जो कि काफी ज्यादा डेंजरस हो सकता है इंडिविजुअल की लिबर्टी के लिए। इतने सारे Criticisms के बावजूद हम कह सकते हैं कि हाँ, स्टेट ही हमारे राइट्स को प्रोटेक्ट करता है, ठीक है, और राइट्स में एक तरीके से मोरालिटी भी इंक्लूडेड रहती है, ठीक है, और उनके एक लीगल रिकॉग्निशन मिलना जरूरी है। नेक्स्ट है थ्योरी ऑफ हिस्टोरिकल राइट्स। ये थ्योरी कहती है कि राइट्स की हिस्टोरिकल ग्रोथ हुई है, राइट। राइट्स कब से, हिस्ट्री से ही धीरे धीरे ग्रो कर रहे हैं, इवॉल्व कर रहे हैं। सो ये थ्योरी कहती है कि जो राइट्स का सोर्स है वो हिस्टोरिकल ट्रेडिशंस है, कन्वेंशंस है, ठीक है, लोगों की लाइफ स्टाइल है, जो एक तरीके से ना डीप रूटेड थी सोसाइटी में, एकदम से सोसाइटी का पार्ट बन गई थी ये सारी चीजें, एंड इसी वजह से इनको राइट का फॉर्म दिया गया।
स्टेट इन राइट्स को इग्नोर नहीं कर सकता है, ठीक है, बिकॉज ये रिलीजियस टीचिंग्स पर बेस्ड है और लोगों की फीलिंग्स पर बेस्ड है। एक कस्टम जो लोग जनरेशंस टू जनरेशंस फॉलो करते आ रहे हैं, ठीक है, पीढ़ी पीढ़ी दर पीढ़ी जो फॉलो किया जा रहा है, इतने टाइम से फॉलो किया जा रहा है, वो धीरे धीरे एक राइट बन जाता है और एक लॉ का बेसिस भी कहलाता है। लेकिन कौन सी चीजें कस्टम मानी जाएंगी कौन सी नहीं, वो भी एक चीज होती है, वो भी आपको देखनी पड़ती है, ठीक है। एंड कस्टम एक तरीके से लीगल प्रैक्टिस होनी चाहिए, ऐसा नहीं है कि ये सारी चीजें पब्लिक पॉलिसी या पब्लिक के अगेंस्ट जा रही हैं, सोसाइटी के अगेंस्ट जा रही है, उस प्रैक्टिस को कस्टम के फॉर्म में नहीं देखा जाएगा, राइट। Criticisms क्या क्या है ये देख लेते हैं। हर चीज का हिस्टोरिकल ओरिजिन नहीं होता, ठीक है ना, उसी तरीके से राइट्स का भी हिस्टोरिकल ओरिजिन हो ये चीज जरूरी नहीं है। ये चीज बहुत ज्यादा अनसर्टेन है कि हर कस्टम को लॉ माना जाएगा या नहीं, ठीक है, ये चीज काफी ज्यादा अनसर्टेन है। और हर यू नो कम्युनिटी के, हर रिलीजन के एक तरीके से अलग-अलग कस्टम्स होते हैं, ठीक है ना, सबके कस्टम सेम तो नहीं होते हैं। तो इस हिसाब से अगर हर कम्युनिटी का हम कस्टम उठा के लॉ बनाने लगे तो बहुत ज्यादा अनसर्टेनिटी नहीं आ जाएगी लॉ में, है ना। लॉ तो यूनिफॉर्म रह ही नहीं जाएगा एक तरीके से, लॉ में बहुत ज्यादा अनसर्टेनिटी आ जाएगी अगर हर यू नो कम्युनिटी का हम कस्टम उठा के लॉ बनाने लगे तो, राइट। ये वाला पॉइंट एक्चुअली आगे था, यहाँ पे ये लिखा है कि people of each community and class would like to provide the status of law to their own customs and usages. Obviously अगर आप कस्टम्स एंड यूसेजेस को लॉ का स्टेटस देने लगे और ये चीज आपने बहुत फ्रीक्वेंटली करना स्टार्ट कर दिया, ठीक है, काफी जल्दी जल्दी करना स्टार्ट कर दिया, कस्टम्स और यूसेजेस को एक तरीके से लॉ का फॉर्म देना स्टार्ट कर दिया और ये हर रिलीजन में आपने करना स्टार्ट कर दिया, तो एक तरीके से लोगों की आदत पड़ जाएगी, लोगों कम्युनिटीज को लगेगा, क्लास को लगेगा कि हाँ अब हर क्या कहते हैं कस्टम्स को हम लॉ का फॉर्म दे सकते हैं, हर यूसेज को हम लॉ का फॉर्म दे सकते हैं, राइट। तो सभी लोग फिर ऐसा चाहेंगे, हर कम्युनिटी हर कास्ट के लोग ऐसा चाहेंगे कि ये हमारी इसेंशियल प्रैक्टिस है, इसे लॉ बना दो, ये हमारी इसेंशियल प्रैक्टिस है, इसे लॉ बना दो, राइट। तो बहुत ज्यादा कंफ्यूजन और केओस फैल जाएगा सोसाइटी में। हर कम्युनिटी यही चाहेगी कि हाँ ये मेरी इसेंशियल प्रैक्टिस है, मैं इसे नहीं छोड़ सकती हूँ, इसे लॉ का फॉर्म दिया जाना चाहिए, राइट। तो ये चीज आप बहुत ज्यादा जल्दी जल्दी नहीं कर सकते हो, हर कस्टम को हम लॉ का स्टेटस नहीं दे सकते, नहीं तो ये बहुत डेंजरस चीज हो जाएगी। एंड इस चीज को बहुत ज्यादा सीरियसली समझिए, मेरी ये चीज को आपको सीरियसली समझना जरूरी है क्योंकि ये आज यही हो रहा है सोसाइटी में, राइट। हर धर्म का फिर इंसान यही तो बोलेगा ना कि ये मेरे लिए एसेंशियल प्रैक्टिस है, इसे लॉ बनाना चाहिए, बट क्या पता वो प्रैक्टिस एक तरीके से सोसाइटी के ही अगेंस्ट हो, है ना, क्या पता वो प्रैक्टिस सोसाइटी के अगेंस्ट हो, फिर भी वो लोग जिद कर रहे हैं कि नहीं इसे एक तरीके से लॉ बनाओ क्योंकि दूसरी कम्युनिटी के कस्टम को आपने लॉ बनाया है।
ठीक है। तो ये चीज करना भी बहुत ज्यादा डेंजरस साबित हो सकता है। यहाँ पर वो वाला पॉइंट है जो ये कह रहा है कि कस्टम्स और ट्रेडिशंस जो है हर कम्युनिटी के, हर रिलीजन के अलग-अलग होते हैं, राइट। सेम तो नहीं होते क्योंकि पर्सनल चीज है, है ना, पर्सनल रिलीजन के बारे में, तो हर कम्युनिटी के कस्टम्स अलग-अलग होते हैं। और अगर इन पर हम अपना लॉ बेस्ड कर दें, ठीक है, इनके बेसिस पर अगर लॉ बनने लगे तो क्या लॉ यूनिफॉर्म रह जाएगा? बिल्कुल नहीं, लॉ अलग-अलग लगने लगेगा, ठीक है, लॉ यूनिफॉर्म नहीं होगा, बल्कि लॉ तो यूनिफॉर्म होना जरूरी है, अदरवाइज कंफ्यूजन क्रिएट होगी और काफी ज्यादा केओस क्रिएट होगा। इसीलिए हम अपना लॉ ज्यादा जल्दी इन पर बेस्ड नहीं करते हैं, ओके। अब है आइडियलिस्ट theory of rights. इस थ्योरी को हम पर्सनालिटी theory of rights भी कहते हैं। ये थ्योरी कहती है कि राइट्स वो एक्सटर्नल कंडीशंस रहती हैं जो बहुत ज्यादा जरूरी रहती हैं इंडिविजुअल के इंटरनल डेवलपमेंट के लिए। You know humans को कौन सी कंडीशंस नेसेसरी होती है? फ्रेंडली कंडीशंस की उसे जरूरत होती है जिसकी वजह से वो अपनी पर्सनालिटी को बाहर से डेवलप करता है, ठीक है। और ये कंडीशंस कौन प्रोवाइड करता है? स्टेट प्रोवाइड करता है। इस थ्योरी ने राइट्स को इंसान के मोरल डेवलपमेंट से लिंक किया हुआ है और ये थ्योरी राइट्स को एक मोरल व्यू पॉइंट से ही देखती है। इंडिविजुअल को राइट्स सोसाइटी का मेंबर बनने पर ही मिलते हैं और जैसे जैसे सोसाइटी का वेलफेयर होता है वैसे वैसे इंडिविजुअल का वेलफेयर भी होता है। इसीलिए स्टेट सिर्फ उन राइट्स को ही रिकॉग्नाइज करता है जिससे इंडिविजुअल का वेलफेयर हो, सोशल वेलफेयर हो और मोरल एनहांसमेंट हो, राइट। इसीलिए इस थ्योरी का सबसे इंपॉर्टेंट फीचर यही है कि ये इंडिविजुअल के राइट को, ठीक है, मोरालिटी से लिंक करती है। ड्यूटीज हर राइट से रिलेटेड है, ठीक है। अगर आपको एक राइट मिला तो उसके साथ एक ड्यूटी भी मिली हुई है, ये कहना इस थ्योरी का। इंडिविजुअल्स अपने गोल्स तभी अचीव करता, कर सकता है जब उसकी पर्सनालिटी कॉन्स्टेंटली डेवलप कर रही है, राइट। Criticisms क्या है इसके? इस थ्योरी ने पर्सनालिटी का एग्जैक्ट मीनिंग हमें नहीं दिया है और कौन सी कंडीशंस you know जरूरी है पर्सनालिटी को डेवलप करने के लिए, इंडिविजुअल के पर्सनालिटी को डेवलप करने के लिए किस तरीके की कंडीशंस जरूरी है, ये भी इस थ्योरी ने नहीं बताया। इतने Criticisms के बाद भी हम कह सकते हैं कि एक तरीके से इस थ्योरी ने हमें मोरल पर्सपेक्टिव दिया है, राइट। मोरली एक पर्सपेक्टिव दिया कि इंडिविजुअल के राइट्स को कैसे देखा जाना चाहिए, ठीक है, राइट्स को किस तरीके से देखा जाना चाहिए, इसका मोरल पर्सपेक्टिव इस थ्योरी ने ही हमें दिया है। हमारी आखिरी थ्योरी है social welfare theory of rights. इस थ्योरी को हम यूटिलिटेरियन कॉन्सेप्ट भी कह सकते हैं। इस थ्योरी का मानना है कि rights are created by society, ठीक है, जो राइट्स है वो सोसाइटी ही क्रिएट करती है। क्यों क्रिएट करती है? ताकि सोशल वेलफेयर हो सके। ये राइट्स कंडीशंस बनाते हैं सोसाइटी में सोशल वेलफेयर के लिए। ये थ्योरी कहती है कि जो कंडीशंस इंडिविजुअल को और सोसाइटी को खुश करती हैं, उन्हें हैप्पी करती हैं, वही कंडीशंस राइट्स हैं। ये थ्योरी कहती है जो नेचुरल राइट्स हैं, लॉज हैं, कस्टम्स हैं, वो एक तरीके से सोसाइटी के वेलफेयर के बीच में नहीं आने चाहिए, राइट। ये चीजें सोसाइटी के वेलफेयर के सबऑर्डिनेट ही रहनी चाहिए। इसके Criticisms क्या है देखते हैं। एक तरीके से सोशल वेलफेयर की आड़ में ना गवर्नमेंट बहुत ज्यादा पावर अक्वायर कर लेती है, राइट, और इसी पावर से फिर वो राइट्स को छीनने लगती है, ठीक है। और अगर सोशल वेलफेयर, ठीक है, सोशल वेलफेयर कंडीशन है जिसकी वजह से हमें राइट्स मिल रहे हैं, ठीक है, सोशल वेलफेयर ही तो वो कंडीशन है जिसकी वजह से हमें राइट्स मिल रहे हैं कि हाँ इनको राइट्स देने पर सोशल वेलफेयर होगा, तो इसकी वजह से जो इंडिविजुअल फ्रीडम है इंसान की वो कहीं छुप जाती है, राइट। वो अपनी पर्सनल फ्रीडम पूरी तरीके से एंजॉय नहीं कर पाता, उसे पूरी तरीके से प्रमोट नहीं कर पाता, उसका इंटरेस्ट जो है इंडिविजुअल का वो social welfare, you know, social welfare में जाके छुप जाता है कहीं। ऊपर से हमें ये भी नहीं पता है कि किस राइट की वजह से हमें मैक्सिमम हैप्पीनेस मिलेगी, राइट। यूटिलिटेरियन कॉन्सेप्ट अगर आपने यूटिलिटेरियन, यूटिलिटेरियनिज्म नहीं पढ़ा है तो उसके ऊपर मैंने एक वीडियो बनाया, प्लीज जाकर उसे देख लीजिएगा। वो कहता है maximum happiness of the maximum number. तो यही चीज वो थ्योरी कह रही है कि कौन सा राइट आखिर हमें maximum happiness of the maximum number लाकर देगा, ये हमें नहीं पता है। और जहां पर बात हो रही है, जहां पर बात हो रही है maximum happiness of the maximum number की, ठीक है, इसका मतलब है कि मेजोरिटी की बात हो रही है, राइट, कि मेजोरिटी को राइट्स मिलेंगे, उन्हीं का वेलफेयर होगा, तो माइनॉरिटी के राइट्स तो फिर आपने इग्नोर कर दिए, है कि नहीं। तो let's conclude this topic. Her theory ने हमें थोड़ा-थोड़ा सच बताया है, राइट। कोई भी थ्योरी पूरी तरीके से सही नहीं है जिसने हमें प्रॉपर एक्सप्लेनेशन दिया हो राइट्स का। इसीलिए यहाँ पे ये सजेस्ट किया गया कंक्लूजन में कि हर थ्योरी से कुछ-कुछ आइडियाज लिए जाएं जो एक्चुअल में प्रैक्टिकेबल है, सही है, ठीक है, और उन आइडियाज को कंबाइन करके हमें कंक्लूजन तक पहुंचना चाहिए। सिर्फ एक थ्योरी पर हमें you know stand नहीं लेना चाहिए, काफी सारी थ्योरीज की हमें अच्छी-अच्छी चीजें लेनी चाहिए। तो thank you so much for watching this video friends, and we'll meet soon in the next video. Good luck.